श्रिमत भागुतम अध्यान की श्रंखला में हम आपका स्वागत करते हैं आज हम तीसरे सकंद का 21 अध्याय पढ़ेंगे और इस अध्याय का सिर्शक है करदम जी की तपस्या और भगवान का उनको वर्दान विदुर जी ने पूछा भगवन, स्वयंभूव मनु का वंच बड़ा ही आधरनीय माना गया है उसमें ग्रहस्त धर्म के द्वारा प्रजा की व्रद्धी हुई थी अब आप मुझे उसी की कता सुनाईए ब्रह्मन, आपने कहा था कि स्वयंभूव मनु के पुत्र प्रियवरत और उत्तान पाद में सातों द्वीपों वाली प्रत्वी का धर्म पूर्वक पालन किया था थथा उनकी पुत्री जो देवहूती नाम से विख्यात थी करदम प्रजापती को ब्याही थी देवहूती योग के लक्षण यम आदिसे संपन्न थी उससे महायोगी करदम जी ने कितनी संताने उत्पन्न की वह सब प्रसंग आप मुझे सुनाईए मुझे उससे सुनने की बड़ी इच्छा है इसी प्रकार भगवान रुची और ब्रह्मा जी के पुत्र दक्ष प्रजापती ने भी मनु जी की करण्याओं का पानि ग्रहण करके उनसे किस प्रकार क्या-क्या संताने उत्पन्न की यह सब चरित भी मुझे सुनाईए मैत्रे जी ने कहा विदुर जी जब ब्रह्मा जी ने भगवान करदम को आज्या दी कि तुम संतान की उत्पत्ती करो तो उन्होंने दस हजार वर्षों तक सरस्वती नदी के तीर पर तपस्या की वे एकागर चित्त से प्रेम पूर्वक पूजनों पचार द्वारा शर्णागत वरदायक श्रीहरी की अराधना करने लगे तब सत्य युक के अरम में कमल लयन भगवान श्रीहरी ने उनकी तपस्या से प्रसंद होकर उन्हें अपने शब्द ब्रह्म में स्वरूप से मूर्ती मान होकर दर्शन दिये भगवान के वह भव्य मूर्ती सूर के समान तेजो मही थी वे गले में श्वैत कमल और कुमुद के फूलों की माला धारन कियो हुए थे मुह कमल नीली और चिकनी अलकावली से शुशोबित था वे निर्मल वस्त्र धारन कियो हुए थे सेर पर जल्मलाता हुआ सुवण में मुकुट कानों में जगमगाते हुए कुंडल और कर कमलों में शंक, चक्र, गदा आदी आयुद विराजमान थे उनके एक हाथ में क्रीडा के लिए श्वैत कमल थोशोबित था प्रभू की मधुर मुस्कान भरी चित्वन चित्त को चुराय लेती थी उनके चरन कमल गरुट जी के कंधों पर विराजमान थे तथा वक्षस्थल में श्री लक्ष्मी जी और कंट में कौश्टुब मनी सुशोबित हो रही थी प्रभू की इस आकाश स्थित मनोहर मूर्ती का दर्शन करके करदम जी को बला हर्श हुआ मनों की सारी मनो कामनाय पूर्ण हो गई हो उन्होंने आनंद के साथ रदय से प्रत्वी पर सिर टेक कर भगवान को शास्टांग प्रणाम किया और फिर प्रेम प्रवण चित्त से हाथ चोड़कर सुमधुर वानी सेवे उनकी स्तुती करने लगे करदम जी ने कहा स्तुती करने योगे परमेश्वर आप संपून सत्तोगुन के आधार है योगी जन उत्तरोतर शुभयोनियों में जन्म लेकर अंत में योगस्थ होने पर आपके दर्शनों के इच्छा करते हैं आज आपका वही दर्शन पाकर हमें नेत्रों का फल मिल गया है आपके चरन कमल भावसागर से पार जाने के लिए जहाज है जिनके बुद्धी आपकी माया से मारी गई है वे ही उन तुच छनिक विशय शुखों के लिए जो नरक में भी मिल सकते हैं आपके इन चरनों का आश्रे लेते हैं किन्तु स्वामिन आप तो उन्हें वे विशय भोग भी दे देते हैं प्रभो आप कल पर रक्ष हैं आपके चरन समस्त मनोरतों को पूर्ण करने वाले हैं मेरा अरदय काम कलुशित है मैं भी अपने अनुरूप सुभाव वाली और ग्रहस्त धर्म के पालन में सहायक श्रीलवती कन्या से विवाह करने के लिए आपके चरन कमलों की चरन में आया हूँ सरवेश्वर आप संपूर्ण लोकों के अधिपती है नाना प्रकार की कामनाओं में फसा हुआ यह लोक आपकी वेदवानी रूप डोरी में बधा है हे धर्म मोर्ते उसी का अनुगमन करता हुआ मैं भी काल रूप आपको अग्या पालन रूप पूजो पहार आदी समर्पित करता हूँ प्रभो आपके भक्त विशया सक्त लोगों और उन्ही के मार्ग का अनुशरन करने वाले मुझ जैसे कर्म जड़ पशूओं को कुछ भी न गिन कर आपके चर्णों की छत्रचाया का ही आश्रय लेते हैं तथा परस पर आपके गुन गान रूप मादक सुधा का ही पान करके अपने शुधा पिपास आदी देह धर्मों को शांत करते रहते हैं प्रभो यह काल चक्र बड़ा प्रबल है साक्षात ब्रह्म ही इसके गूमने की धुरी है अधिक मास सहित तेरह महीने अरे हैं तीन सो साथ दिन जोड है चह रितुएं हाल है अनन्त च्छन पल आदी इसके पत्राकार धाराय है और तीन चातुर माश इसके आधार भूत ना भी है यह अत्यन्त वेगवान सम्वत्सर रूप काल चक्र चरा चर जगत की आयू का ख्षेदन करता हुआ गूमता रहता है प्रभो इस समय आपने हमें अपनी तुलसी माला मंडित माया से परिछिन सी दिखाई देने वाली सगुण मूर्ती से दर्शन दिया है आप हम भक्तों को जो शब्द आदी विशय सुख प्रदान करते हैं वे माईक होने के कारण ये दिपी आपको पसंद नहीं है तथा भी परिणाम में हमारा शुब करने के लिए वे हमें प्राप्त हो हे नात आप स्वरूप से निस्क्रिय होने पर भी माया के द्वारा सारे संसार का विवहार चलाने वाले हैं तथा थोड़ी सी उपासना करने वाले पर भी समस्त अभिलशित वस्तूओं की वर्शा करते रहते हैं आपके चरण कमल वंदनी हैं मैं आपको बार-बार नमश्कार करता हूँ श्री मेत्रे जी कहते हैं भगवान की भवहें प्रणे मुस्कान भरी चित्वन से चंचल हो रही थी वे गरूर जी के कंधे पर विराजमान थे जब करदम जी ने इस प्रकार निश्कपट भाव से उनके इस्तूती की तब वे उनसे अमरतमई वाणी से कहने लगे श्री भगवान ने कहा जिसके लिए तुमने आत्म शैयम आदी के द्वारा मेरी आराधना की है तुम्हारे रदय के उस भाव को जानकर मैंने पहले से ही उसकी विवस्था कर दी है ये प्रजापती मेरी आराधना तो कभी भी निश्पल नहीं होती फिर जिनका चित निरंतर एकांत रूप से मुझ में ही लगा रहता है उन तुम जैसे महत्माओं के द्वारा की हुई उपासना का तो और भी अधिक फल होता है प्रशिद यशास्वी समराट स्वायंभू मनू ब्रह्म वर्त में रहकर साथ समुद्रवाली सारी प्रत्वी का साशन करते हैं वे प्रवर वे परम धर्मग महराज महरानी शतरूपा के साथ तुमसे मिलने के लिए परसों यहां आएंगे उनकी एक रूप, यवण, शील और गुणों से संपन, श्याम लोचना कन्या इस समय विवाह के योग्य है प्रजापते, तुम सर्वता उसके योग्य हो, इसलिए वे तुम ही कोवा कन्या आरपन करेंगे ब्रम्हन, गत अनेकों वर्षों से तुम्हारा चित जैसी भार्या के लिए समाहित रहा है, अब शी ग्रहीवा राज कन्या तुम्हारी वैसी ही पत्नी होकर यथेश्ट सेवा करेगी वह तुम्हारा वीर अपने गर्ब में धारन कर उससे नो कन्याएं उत्पन्द करेगी और फिर तुम्हारी उन कन्याओं से लोक रीती के नुड़ा अनुसार मरीची आदी रिशिवगान पुत्र उत्पन्द करेंगे तुम भी मेरी आग्या का अच्छी तरह पालन करने से शुद्द चित्त हो फिर अपने सब कर्मों का फल मुझे अरपन कर मुझे को ही प्राप्त करोगे जीवों पर दया करते होए तुम आत्म ग्यान प्राप्त करोगे और फिर सब को अभैदान दे अपने सहित संपूर्ण जगत को मुझे में और मुझे को अपनों में इस्थित देखोगे महामुने मैं भी अपने अंश कला रूप से तुम्हारे द्वारा तुम्हारी पत्नी देवहूती के गर्ब में अवतीर्ण होकर शांग के सास्त्र की रचना करूँगा मैत्रिय जी कहते हैं विदुर जी करदम रिशी से इस प्रकार संभाशन करके इंद्रियों के अंतर मुख होने पर प्रकट होने वाले श्रीहरी सरस्वती नदी से घिरे हुए विंदू सर तीर्थ से जहां करदम रिशी तप कर रहे थे अपने लोग को चले गए भगवान के सिद्ध मार्ग की सभी सिद्धेश्वर प्रसंसा करते हैं वे करदम जी के देखते देखते अपने लोग को सिधार गए उस समय गरुट जी के पंखों से जो शाम की रिचाएं निकल रही थी उन्हें वे सुनते जा रहे थे विदुर जी श्री हरी के चले जाने पर भगवान करदम उनके बताए हुए समय के प्रतिक्षा करते हुए विंदू सरोवर पर ही ठहर गए वीरवर इधर मनु जी महरानी सत्रूपा के साथ सुवन जटित रत पर सवार होकर तथा उस पर अपनी कन्या को भी बिठा कर प्रत्वी पर विचरते हुए जो दिन भगवान ने बताया था उसी दिन शान्ती पराएंड महरसी करदम के उस आश्रम पर पहुँच गया सरस्वती के जल से भरा हुआ यह विंदू सरोवर वह स्थान है जहां अपने शर्णागत भक्त करदम के प्रती उत्पन हुई अत्यंत करुणा के वशी भूत हुए भगवान के नित्रों से आश्रों की बूंदे गिरी थी यह तीर्थ बड़ा ही पवित्र है इसका जल कल्यान में और अम्रत के समान मधुर है तथा महरसीगन सदा इसका सेवन करते रहते हैं उस समय विंदू सरोवर पवित्र वरक्ष और लताओं से गिरा हुआ था जिसमें तरह तरह की बोली बोलने वाले पवित्र म्रग और पक्षी रहते थे वह स्थान सभी रितूओं के फल और फूलों से संपन्न था और सुन्दर वन श्रेनी भी उसकी शोभा बढ़ाती थी वहां जुन्ड के जुन्ड मतवाले पक्षी चहक रहे थे मतवाले भौरे मंडरा रहे थे उन्मत मयूर अपने पिक्ष फैला फैला कर नट की भाती नरत्य कर रहे थे और मतवाले कोकिल कुहू कुहू करके मनों एक दूसरे को बुला रहे थे वहाश्रम, कदंब, चंपक, अशोक, करंज, बकुल, असन, कुंद, मंदार, कुटज और नए-नए आम के व्रक्षों से अलंकृत था वहाँ जलकाग, बत्तकादी, जल पर तैडने वाले पक्षी, हंस, कुरर, जलमुर्ग, सारस, चकवा और चकोर, मधुर स्वर से गल्रव कर रहे थे हिरन, सुवर, स्याही, नीलगाय, हाथी, लंगूर, सिंग, वानर, नेवले और कस्तूरी म्रग आधी पशुओं से भी आश्रम घिरा हुआ था आधी राज महराज मनु ने उस उत्तम तीर्थ में कन्या के सहित पहुँच कर देखा कि मुनिवर करदम अगनी होत्र से निवरत होकर बैठे है बहुत दिनों तक उग्र तपस्या करने के कारण वे शरीर से बड़े तेजस्वी दीख परते थे तथा भगवान के इस ने पूर्ण चितवन के दर्शन और उनके उच्चारण किये हुए करणामरत रूप सुमधुर वचनों को सुनने से इतने दिनों तक तपस्या करने पर भी वे विशेस दुरबल नहीं जान पड़ते थे उनका शरीर लंबा था नेत्र कमल दल के समान विशाल और मनुहर थे शेर पर जटाएं सुशोभित थी और कमर में चीर वस्त्र थे वे निकट से देखने पर बिना सान पर चड़ी हुई महा मुल्य मडी के समान मलिन जान पड़ रहे थे महराज स्वायंभू मनु को अपनी कुटी में आकर परणाम करते देख उन्होंने उन्हें आशरवात से प्रसंद किया और यतोचित आतित्थि की रीती से उनका स्वागत सतकार किया जब मनु जी उनकी पूजा ग्रहन कर स्वस्थ चित्थ से आसन पर बैठ गए तब मुनिवर करदम ने भगवान की आग्या का समरन कर उन्हें मधुरवानी से प्रसंद करते हुए इस प्रकार कहा देव आप भगवान विश्णू की पालन शक्ति रूप है इसलिए आपका घूमना फिरना निसंदेह सज्जनों की रक्षा और दुस्टों की संगार के लिए होता है आप शाक्षात विशुद्ध विश्णू सरूप है तथा भिन्द भिन्द कारियों के लिए सूर्य, चंद्र, अगनी, इंद्र, वायू, यम, धर्म और वरण आदी रूप धरण करते हैं आपको नमस्कार है आप मलियों से जड़े हुए जैदायक रत पर सवार होकर अपने प्रचंद धनुष की टंकार करते हुए उस रत की घरगराहट से ही पापियों को भैभीत कर देते हैं और अपनी सेना के चर्णों से रौंदे हुए भूमंडल को कपाते अपनी उस विशाल सेना को साथ लेकर प्रत्वी पर सूर के समान विचरते हैं यदि आप ऐसा ना करें तो चोड़ डाकू भगवान की बनाई हुई वर्णाश्रम धर्म की मर्यादा को ततकाल नश्ट कर दें तथा विशालोलूप निरंकुष मानवों द्वारा सर्वत्र अधर्म फैल जाए यदि आप संसार की ओर से निश्ट हो जाएं तो यह लोग दुराचारियों के पंजे में पकड़ कर नश्ट हो जाएगा तो भी वीरवर मैं आपसे पूँचता हूँ कि इस समय यहां आपका अगमन किस प्रयोजन से हुआ है मेरे लिए जो आग्या होगी उसे मैं निश्कपट भाव से सहर्ष स्विकार करूँगा स्प्रकार श्रीमत भागुतम के तीसरे सकंद के अंतरगत 21 आध्याई संपूर्ण हुआ श्रीमत भागुत महापुरान की जय